Radhe Radhe Dosto, कैसे हैं आप सब? हमारे YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, जीवन में सकारात्मकता और नकारात्मकता का बहुत असर होता है। ऐसे में हमें प्रयास करना चाहिए कि हमारे आसपास सकारात्मक ऊर्जा रहे, जिससे कि हम हमेशा उन्नति की ओर अग्रसर रहें। और जिस घर में नकारात्मक ऊर्जा रहती है, उस घर में बेचैनी रहती है, घर में आते ही मूड खराब हो जाता है, घर की चीज़ें जल्दी जल्दी खराब होती हैं, पूजा पाठ में मन नहीं लगता, घर में अशांति का माहौल बना रहता है, आपस में तनाव रहता है। और जिस घर में अशांति होती है वहाँ पर माँ लक्ष्मी कभी नहीं आती। उस घर में धन का अभाव बना रहता है और तरक्की नहीं होती। हम सभी चाहते हैं कि नया साल हमारे जीवन में खुशियाँ और तरक्की लेकर आए। आप सभी ने भी नए साल में सफलता पाने के लिए प्लानिंग की होगी, लेकिन क्या आप जानते हैं कि आपके घर में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो नकारात्मक ऊर्जा फैला रही हैं? नए साल को खुशहाल बनाने के लिए और नए साल में तरक्की पाने के लिए नया साल शुरू होने से पहले ही आप अपने घर में से इन चीज़ों को निकाल फेंकें। सबसे पहली चीज़ है टूटा हुआ कांच। अगर आपके घर में कोई कांच टूटा हुआ रखा है तो उसे जल्द से जल्द घर से बाहर कर दें, क्योंकि ये कांच आपकी गरीबी का कारण बन सकता है। इसके अलावा परिवार को मानसिक तनाव का भी सामना करना पड़ सकता है। कांच टूटना तो बहुत अशुभ होता ही है, साथ ही टूटे हुए कांच को घर में रखना भी बहुत अशुभ होता है। दूसरी चीज है टूटे फूटे बर्तन। घर में टूटे फूटे बर्तन रखने से देवी लक्ष्मी नाराज होती हैं और घर में दरिद्रता का वास होने लगता है। पुराने बर्तनों को घर से निकाल देने से नकारात्मक ऊर्जा भी बाहर चली जाती है और माँ लक्ष्मी की भी कृपा बनी रहती है। और टूटे हुए बर्तन में कभी भोजन भी नहीं करना चाहिए। कोई बर्तन खराब हो गया है तो उसे जल्द से जल्द अपने घर से बाहर निकाल दें। तीसरी चीज है पलंग। अगर दाम्पत्य जीवन में खुशहाली चाहते हैं तो अपने पलंग पर एक बार नजर डालें। जिस पलंग पर पति पत्नी सोते हैं, अगर वह पलंग टूटा हुआ होता है तो इससे उनके बीच में रिश्ते में दरार आ जाती है। अगर आपका पलंग टूटा हुआ है तो जल्द से जल्द उसकी मरम्मत करा लें। चौथी चीज है बंद घड़ी। हर घर में कोई ना कोई बंद घड़ी जरूर होती है, लेकिन घड़ी की स्थिति से उन्नति निर्धारित होती है और अगर रुकी हुई घड़ियां घर में रखी रह जाएं तो यह परिवार की उन्नति को बाधित करती हैं।
घड़ी समय का सूचक होती है। चलती हुई घड़ी शुभ होती है, लेकिन रुकी हुई घड़ी अशुभ होती है। अगर आपके घर में भी ऐसी घड़ियां हैं तो उन्हें जल्दी से सही करा लें या फिर उन्हें घर से बाहर निकाल दें। पांचवी चीज है खंडित मूर्ति। घर में कभी भी किसी देवी देवता की टूटी हुई मूर्ति नहीं रखनी चाहिए। इससे जीवन में कई परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। खंडित या टूटी मूर्ति को जल में प्रवाहित या मिट्टी में दबा देना चाहिए। खंडित मूर्ति को जल्दी से जल्दी अपने घर से बाहर निकाल दें। खंडित मूर्ति को घर में रखना अशुभ होता है। छठी चीज है टूटा हुआ दरवाज़ा या खिड़की और आवाज़ करते हुए दरवाजे या खिड़की। घर में कोई दरवाज़ा या खिड़की अगर टूटी हुई अवस्था में है तो उसे ठीक करवा लें या तुरंत बदलवा लें। टूटे हुए दरवाजे खिड़की की वजह से घर में आपको हमेशा आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ता रहेगा। साथ ही अगर आपकी खिड़की दरवाजे आवाज़ करते हैं तो यह भी बहुत अशुभ होता है। इससे घर में हमेशा अशांति बनी रहती है। इसलिए आपने दरवाजे खिड़की के कब्जों पर मशीन का तेल या फिर मिट्टी का तेल जरूर लगाएं, जिससे दरवाजे खिड़की आवाज़ ना करें। सातवीं चीज़ है खराब पेन। अगर आप अपने कैरियर में बहुत आगे बढ़ना चाहते हैं तो कभी भी घर में खराब पेन ना रखें, यह सफलता में रुकावट बनेगा। नए साल से पहले या नया साल शुरू होते ही आप इन चीज़ों को अपने घर से बाहर निकाल दें, जिससे नया साल आपके लिए खुशियां और उन्नति लेकर आए। आप सभी को नए साल की हार्दिक शुभकामनाएं। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.